नमस्कार दोस्तों, मैं R S D. आज का मेरा विषय है भारतीय मानसून पर अल-नीनो का प्रभाव। अल-नीनो एक गर्म जलधारा है, एक गर्म जलधारा है। अब चूंकि इस गर्म जलधारा का हम भारतीय मानसून पर प्रभाव पढ़ने जा रहे हैं, तो एक बात ये समझ लेनी है कि इस शब्द का परिचय कर लेना जरूरी है। तो अल-नीनो का जो शाब्दिक परिचय है ये है कि यह स्पेनिश भाषा का शब्द है और इसका अर्थ होता है छोटा बच्चा। तो ये जो छोटा बच्चा है पेरू के तट पर, पेरू पेरू के तट पर इसका उत्पत्ति होती है, पेरू और इक्वाडोर के क्षेत्र में, ठीक है, समुद्री इलाके में, ठीक। अब ये जो गर्म जलधारा अल-नीनो है, जब उसकी यहाँ उत्पत्ति होती है तो वो माह होता है दिसंबर का। तो दिसंबर के महीने में अल-नीनो की उत्पत्ति पेरू के तट से होती है, ठीक है। अब ये जो छोटा बच्चा है थोड़ा चंचल होता है, तो होता क्या है कि इसका विस्तार पैसिफिक ओशियन में फैल जाता है। हम देखेंगे तो आप एकदम से जीरो डिग्री जो इक्वेटर है, ठीक है, जीरो डिग्री जो इक्वेटर है, जीरो डिग्री इक्वेटर मतलब जीरो डिग्री से ऊपर जाएंगे तो उत्तर और जीरो डिग्री से नीचे जाएंगे तो दक्षिण। तो हम देखेंगे कि दक्षिण दिशा में कम से कम पैसिफिक ओशियन का तीन डिग्री से लेके अठारह डिग्री दक्षिणी अक्षांश तक इसका विस्तार होता है, ठीक है। कभी कभी यह गर्म जलधारा, ये जो चिली है, इसकी जो उत्तरी इलाके में जो आटाकामा मरुस्थल है, आताकामा मरुस्थल में कभी कभी बारिश करा देती है और स्थिति ये हो जाती है कि यहाँ बाढ़ की स्थिति हो जाती है, ठीक है। लेकिन मूल फोकस हमें ये करना है कि भारतीय मानसून पर इसका क्या प्रभाव पड़ता है अल-नीनो का। तो निश्चित रूप से अल-नीनो अपने अल-नीनो अपने से जब दाहिने क्षेत्र में आगे बढ़ती है तो ये सीधे पैसिफिक ओशियन से लेके यहाँ तक आप पैसिफिक ओशियन का बेल्ट देख सकते हैं, ठीक है। और ये चूंकि गर्म जलधारा है, तो गर्म जलधारा का मतलब आप एक और एक बेसिक पॉइंट्स आप जान लीजिए कि जब भी हवाएं जो बहती हैं वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर बहती है, ठीक है। और जहां टेम्परेचर हाई होता है सामान्यतः वहां जो प्रेशर है वो लो होता है।
तो ये चूंकि गर्म जलधारा है तो पैसिफिक ओशियन में जब इसका विस्तार होगा, ठीक है, इस एल नीनो का, तो निश्चित रूप से यहां पे इस एरिया में या फिर इस एरिया में एक मजबूत लो प्रेशर का केंद्र बनेगा और हवाएं बहती है हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर। तो जाहिर सी बात है कि इस एरिया में अगर लो प्रेशर का केंद्र बना है, इस एरिया में लो प्रेशर का केंद्र बना है, सब तो पैसिफिक ओशियन है यहाँ से लेके यहाँ तक, क्योंकि पृथ्वी गोल है, इसे जोड़ेंगे तो वहाँ से लिंक कर जाएगा, ठीक है। तो होता क्या है कि जो पेरू का इलाका है, पेरू, ये जो आपके सामने आप ऑस्ट्रेलिया जो देख रहे हैं, ऑस्ट्रेलिया, ये जो आप पपुआ न्यू गिनिया देख रहे हैं, ये तीनों क्षेत्र की जो से हवाएं, ये जो निम्न दाब का केंद्र बना है एल नीनो की वजह से, इन तीनों क्षेत्र की हवाएं ये एल नीनो अपनी ओर आकर्षित करने लगता है। तो जाहिर सी बात है सूखे की स्थिति यहाँ भी देखने को मिलेगी, ऑस्ट्रेलिया में, पपुआ न्यू गिनी में, पेरू में। लेकिन क्या होता है कि दिसंबर में उत्पत्ति यह गर्म जलधारा धीरे धीरे अप्रैल तक ये यहाँ तक विस्तृत हो जाती है, अप्रैल तक अप्रैल तक यहाँ तक विस्तृत हो जाती है। ये जो ऑस्ट्रेलिया का देख रहे हैं ये बिंदु, ये ऑस्ट्रेलिया का केप यॉर्क है, ये सबसे उत्तरतम बिंदु है और अप्रैल तक यहाँ इसका विस्तार एल नीनो का हो जाता है और इसी केप यॉर्क के माध्यम से धीरे धीरे ये हवाएं एल नीनो हिंद महासागर में जून जुलाई के टाइम में पहुंच जाती है और यहाँ पर ये एक जबरदस्त लो प्रेशर का केंद्र बनाती हैं, ठीक है। और आपको पता है कि हवाएं हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर चलती हैं, तो जाहिर सी बात है जब हिंद महासागर में लो प्रेशर का जब केंद्र बनेगा, निम्न दाब का जब एक मजबूत केंद्र बनेगा, तो इंडिया से हवाएं इस ओर चलेंगी। अब चूंकि इंडिया से हवाएं इस ओर चलेंगी, हालांकि इन क्षेत्रों पर भी फर्क पड़ेगा चूंकि एल नीनो एक क्षेत्रीय गर्म जलधारा है और इसका असर विश्वव्यापी होता है, तो जाहिर सी बात है कि इन सब देशों पे फर्क डालते हुए इंडिया पे भी फर्क डालता है, इस एरिया पे भी फर्क डालेगा, ऐसा तो नहीं है कि नहीं डालेगा। तो लेकिन हवाएं कैसे चल, समुद्र से स्थल की ओर हवाएं नहीं जा रही हैं, स्थल से समुद्र की ओर हवाएं जा रही हैं। तो जब स्थल से समुद्र की ओर हवाएं जाएंगी तो क्या होगा, इस एरिया में तो सूखा ही पड़ेगा।
मानसून तो तब आता है ना जब समुद्री इलाके से हवाएं आपके स्थलीय क्षेत्र की ओर बहती हैं, तो उस हवाओं में आर्द्रता होती है, और उस हवाओं में आर्द्रता होती है तो वो जाके उस स्थलीय क्षेत्रों में बारिश करा रही होती है। और यहाँ पे क्या हो रहा है कि हवाएं उल्टा बह रही है, है ना, क्योंकि ये लो प्रेशर का केंद्र बना हुआ है, क्योंकि एल नीनो यहाँ से ये जो हिंद महासागर में पहले से मौजूद जो विषुवतीय गर्म जलधारा है उससे मिलकर ये और मजबूत निम्न दाब का केंद्र बना देती है। इससे स्थिति ये हो जाता है कि हवाएं इस स्थलीय क्षेत्र से उल्टी हिंद महासागर की ओर आकर्षित होने लगती हैं और अंतोगत्वा भारत के अंदर सूखा की स्थिति हो जाती है। यानी कि एल नीनो का भारतीय मानसून पर एक नकारात्मक प्रभाव पड़ता है, सकारात्मक प्रभाव नहीं पड़ता है, सूखे की स्थिति हो जाती है। ऐसी घटना भारत के अंदर उन्नीस सौ सतासी के अंदर देखी गई, उन्नीस सौ तिरानवे के अंदर देखी गई, लेकिन दो हज़ार पाँच में भी दो हज़ार पाँच में भी इस एरिया में एल नीनो की उपस्थिति थी, लेकिन दो हज़ार पाँच में एल नीनो की उपस्थिति के बावजूद भारतीय क्षेत्र में मानसून की अच्छी स्थिति देखी गई थी। अब इसका कारण क्या है कि एल नीनो होने के बावजूद भी इस क्षेत्र में एल नीनो की मजबूत स्थिति होने के बाद भी भारतीय क्षेत्र में मानसून की अच्छी बारिश होना ये कैसे संभव है और सूखा क्यों नहीं पड़ा एल नीनो की होने की वजह से? तो ऐसा है कि भारतीय मानसून पर कई सिद्धांत हैं भारतीय मानसून पर प्रभाव के। उसमें से मैंने एक सिद्धांत आपको पढ़ाया है कि भारतीय मानसून पर एल नीनो का प्रभाव, लेकिन इसके अलावा भारतीय मानसून पर जब Indian Ocean dipole Indian Ocean dipole का जब असर होता है तो एल नीनो की उपस्थिति में भी भारत के क्षेत्र में एक अच्छी मानसून की वर्षा देखी जा सकती है। इंडियन ओशियन डायपोल को भारत का नीनो कहा जाता है, भारत का नीनो। तो निश्चित रूप से नेक्स्ट कभी वीडियो बनाएंगे तो ये आई ओ डी पे बना देंगे, लेकिन ये मान के चलिए कि दो हज़ार पाँच में अगर भारत भारत में अगर अच्छी बारिश की उपस्थिति देखी गई होगी तो निश्चित रूप से ये आई ओ डी का सिद्धांत काम किया होगा, जो बाद में एक लेटेस्ट सिद्धांत के तौर पे सामने आया है, है ना। तो ये रहा आपका भारतीय मानसून पर एल नीनो का प्रभाव। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो निश्चित रूप से इस वीडियो को शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।